हेलो दोस्तों, मैं जानती हूँ मेरे पोस्ट के बाद आप सब बहुत परिशान हुए और आप लोगों ने मुझे बहुत समझाने की कोशिश किया, आप लोगों के मैसेज के जरिये, मुझे पूरी इंडिया से मैसेज़स आएं कि आप स्ट्रॉंग बने रहे हैं, आप स्ट् इप्रेशन में जाने की वज़े सिर्फ यह रही कि मैं अपने अपने आपको बहुत पावरलेस फिल कर रही थी, क्योंकि हम अप्टरों को अतनी आजाद ही नहीं है, अगर हम कहीं कुछ रियक्ट करते हैं, तो लोग वहां अगर गंदी-गंदी बाते लिखते हैं बीना जा अपनी बात नहीं बोल पाते हैं, मैं सिर्फ अक्टरों को नहीं कहूंगी, I think यह हर जगे है, कोई जब अपनी आवाज उठाता है, तो लोग उसे पबिक सिर्थी स्टंड कहते हैं, मैं आप लोग बता दू कि पबिक सिर्थी स्टंड के लिए और भी कहीं तरीके हैं, अग पूलिस से बात थी, पूलिस का सपोर्ट मुझे बहुत ज़ादा है, मैंने एफब यार के लिए बात की, अभी पूलिस ने उस शक्स को बलाया है, पूलिस उसे बातचित करेगी और कारवाई करेगी और जो वो शक्स हैं और उनके लोग ये कह रहे हैं कि उन्होंने भोषपूरी के खिलाफ अशिल्दा के खिलाफ बाते लिखी हैं मैंने भोषपूरी की फिल्मों और गानों के बारे में जिक्र नहीं किया है मैं ये बता दू कि मेरे पास सबूत है उन्होंने मेरा नाम लिखा है और उन्होंने मुझे टार्गेट किया है और ठीक है उनका कहना है कि उन्होंने मेरे लिए नहीं लिखा पर उन्होंने किसी के लिए लिखा है किसी औरत के लिए लिखा है तो उन्हें ये जवाब ज़रूर देना होगा कि उन्हेंने किस के लिए लिखा है और मेरे पास तो ऐसे भी सबोते जिसमें उन्हेंने मेरा नाम लिखा है मेरे तस्वीर को इस्तमाल किया है और वो लिख रहे हैं कि कि उनको कुछ होता है या उनको धंकिया आ रहे हैं तो मैं एक बात बहुत ही साफ शब्दों में कह देना चाहते हूं कि मैंने अपनी दर्ध का बयां सिर्फ मुंबई पुलीस को दिया है पुलीस को किया है रिक्वेस्ट किया है मैंने और किसी को नहीं कहा कि आप कोई उने जो भी धंकिया या जो भी लिख रहे हैं जो कुछ हो रहा है इसमें मेरा कोई लिना देना नहीं है मैं साफ शब्दों में कहना चाहूंगे जो भी वह लोग लिख रहे हैं, मुझे उससे कोई लेना दिना नहीं है, उन्हें किनके叫 कॉल जा रहे हैं, किनका क्या हो रहा है, मुझे से कोई मतलब नहीं है क्योंकि मेरा उस में कोई लेना दिना है ही नहीं आइनो मैं जानती हूँ कि अगर मैंने आवाज उठाई है तो मुझे कहीं लोगों की बाते सुननी होंगी, कहीं लोग मेरे सपोर्ट में आएंगे और मुझे इस बात की खुशी है कि 7-8 साल से जब मैं इन बातों पर जिक्र कर रही थी, कहीं लोगों से मैंने जिक्र किया कि मेरे बारे में बहुत लिखा जा रहा है मोटी, बुढ़ी, नजाने और क्या-क्या फोटोज डाल के लिखा जा रहा है, सब ने यही कहा कि उसके बारे में रियाक्ट करने का मतलब है कि उसे पबलिक सिटी देना, उसको पॉपिलर करना यही सुन-सुन के मैं हमीशा चुप रही और मैंने रियाक्ट नहीं किया, पर अब जब मैंने रियाक्ट किया क्यूंकि मैं मैं mentally harassed हो रहे हैं इस बात से, और जब मेरी health पर बात आ रही है, तो मैं उन लोगों में से नहीं हूँ कि अगर मुझे कुछ हो भी जाए तो लोगों को पता ही ने चले कि इसको हुआ क्यों गई डिप्रेशन में या क्या हुआ मैं चाहती हूँ कि अगर मुझे कुछ हो जाए ना तो जिनकी वज़े ये लोग हैं उनके बारे में जरूर पता हो सबको इसलिए मैंने लिखा और मैं ये जानना चाहती हूँ कि जब हम अच्छे लोगों के बारे में खुल कर लिखते हैं फेस्बुक पर या कहीं पर बात करते हैं तो हम उन लोगों के बारे में क्यों नहीं लिखते हैं उन लोगों के बारे में ये सोच कर क्यों चुप हो जाते हैं कि इसी public city की उद्धे से popular क्यों करें अरी popular तो उन्हीं को करना चाहिए ना जो गलत काम कर रहे हैं जो अपनी position का गलत फाइंदा उठा रहे हैं जो वह शक्स है वह कहते हैं कि वह पत्रकार हैं तो जी फिर तो वह गुनेगार नहीं है। कह तो गुनेगार हम हुए। सरकार अलकर यह कहती है की सरयान कोई भी मर्द यह औरत किसी को भी बेसाती कर सकता है उसकी बाड़ी पर कॉमेंट कर सकता है मोटा पतला यह जो भी फोटोज डालके लिख सकता है तो फिर तो हाँ, फिर तो गुनेगार नहीं है वो, गुनेगार तो हम है उस दिन में इस तरह परेशान हो गई थी, कि अगर मेरे पास मेरी मम्मी या भाई नहीं आते तो शायद मैं पता नहीं मैं किस जोन में थी, क्या हो गया था मुझे पर मैं यहाँ सभी को धन्यवाद करना चाहूंगी खास कर पूरी मीडिया को जिनोंने मेरी बात सुनी जिनोंने मेरी बात को महत्व दिया उन्होंने समझा कि हाँ मैं तकलीफ में हूँ उन्होंने इसे पब्लिक सिर्टी स्टन का टैग नहीं दिया और मेरे इंडरस्ट्री के लोग, जो मुझे, जिनों ने मुझे बहुत पहले से देखा है, वो सब जानते हैं कि मुझे किसी पब्लिक सिटी की ज़रुवत नहीं है, मैं इतनी क्यापेबल हूँ कि मैं कहीं भी जाती हूँ तो लोग मुझे नाम से पहचान जाते हैं फिर भी कुछ ऐसे इंडरस्ट्री के हमारे लोग हैं, जिसे हम दिगज कहते हैं, और वो दिगज कहलाने के बिल्कुल लायक नहीं है, जिन्हों ने इसे पबरिसिटी स्टन का टाइक दिया, अब मैं यह कह सकती हूँ कि हाँ, हमारी इंडरस्ट्री का हाल इसलिए ऐसा हुआ ह क्योंकि इस तरह के दिगजों के हाथ में हमारी इंडरस्ट्री है, थैंक्यू पूरी मेडिया को, थैंक्यू पोलीस जिन्होंने मेरी बात को समझा और मेरे, हाँ, मुझे, मुझे पोलीस ने डाटा भी की, डिप्रेशन, डिप्रेशन क्या है, और समझाया भी मुझे, और म तो अपने आपको कितना सही साबित करते हैं मेरे पास, मेरे नाम से लिखेμεं जितनी चीजएं थी बैने पुलिस को दे दी हैं दोस्तों ठैक्यू ऐसे ही बने रही है मेरे जितने दोस्ते हैं जिन्हों ने मुझे सपोर्ट किया हमारे industry की हमारे heroes, actresses, actor जितने भी हैं उन सब ने बहुत support किया और आगे भी मुझे आपके support की जरूरत होगी इसी तरह अगर आप लोग support करेंगे न तो कोई भी इंसान depression में नहीं जाएगा और नहीं कोई गलत कदर उठाएगा मैं अपने आपको संभालने की कोशिश कर रहे हूँ और मैं बहुत जल्दी वहापर स्लोटोंगी अपने नॉर्मल रोटीन के साथ थैंक्यू सो मच गाइस